तो hello and welcome, welcome to Pathfinder and a very warm good morning to all of you. तो दोस्तों आज टुवर्ड्स द एंड लास्ट का, लास्ट के दो तीन लेक्चर्स में से एक है। तो आज हम करने वाले हैं ग्लोबल एनवायरमेंटल कन्वेंशंस, ये टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं। तो छोटी सी लेक्चर है, अंत तक ज़रूर देखिए। एंड सबसे पहले तो आप सभी लोग जो देख रहे हैं, आई होप आवाज़ क्लियर आ रही है, देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं। तो एक मिनट दीजिए मुझे। ओके, आवाज़ क्लियर है, आवाज़ क्लियर है, बढ़िया बढ़िया बढ़िया, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपसे रिक्वेस्ट है, ये प्लेलिस्ट क्या करेंगे आप लोग अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, है ना। क्यों ज्ञान अपने पास रखते हैं, बांटे इसको, तब तक पहुंचाएं। तो चलिए, तो आज हम कुछ इंपॉर्टेंट कन्वेंशंस करेंगे। पूरा करने का तरीका होगा क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर पे, एंड इसको हम कहानी की तरह समझेंगे। तो कहानी है, पन्नों की तरह पलटते जाएंगे, कहानी आगे बढ़ती जाएगी। तो चलिए बिना वक्त बर्बाद किए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों Unacademy इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग platform है। यहाँ पे आपको आइकनिक प्लस दोनों प्रकार के सब्सक्रिप्शन अवेलेबल हैं। साथ ही साथ दोस्तों Unacademy में इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स अवेलेबल है, जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो जो दोस्त मुझसे पहली बार जुड़ रहे हैं उनके लिए मेरा नाम kinjal choudhary है एंड बॉटम लेफ्ट पे आप मेरी Unacademy प्रोफाइल देख सकते हैं। तो यहाँ पर मुझे अब तक अगर आपने फॉलो नहीं किया है तो कर लीजिए। क्यों? क्योंकि यहीं पर मैं करंट की Environment की क्लास लेके आने वाला हूँ, फ्री स्पेशल क्लास जो कि सबके लिए अवेलेबल होगी, फ्री ऑफ कॉस्ट होगी। तो यहीं पर आएगी पिछले एक साल का करंट अफेयर्स जहाँ पे कवर्ड होगा। तो जल्दी से फॉलो कीजिए, दो तीन दिन में जैसे यहाँ पे स्टैटिक खत्म हो जाएगी वहाँ पे करंट स्टार्ट कर देंगे। बाकी Unacademy में जब भी आए use the code K C one zero and you, आप चाहे तो अपना, आप चाहे तो लोन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। तो लोन आप देख सकते हैं यहाँ पर <clears throat> नीचे लिंक में, डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं लोन की लिंक है, उपयोग करें, के सी वन जीरो कोड का इस्तेमाल करें तब भी। तो प्लस और आइकनिक दो प्रकार के कोर्सेज हैं, जैसा आप देख सकते हैं, इनके कॉस्ट भी स्क्रीन पर है। K C one zero code use करते ही टेन परसेंट ऑफ भी मिल जाती है। G S and optional combo भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, के सी वन जीरो कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। अट्ठाईस अप्रैल से नए बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं, तो ये अप्रोप्रिएट टाइम है जब आपको Unacademy आप ज्वाइन भी कर सकते हैं। फ्री टेस्ट सीरीज़ है एंड के सी वन जीरो कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। और बिगेस्ट स्कॉलरशिप टेस्ट आप देख सकते हैं हर संडे होती है, यानी कल होने वाली है। चार करोड़ की स्कॉलरशिप है, तो सोचना क्या है, जल्दी से जाइए, जाके ज्वाइन कीजिए, स्टार्ट कीजिए। चलिए तो स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं। गुड मॉर्निंग पूजा, हेमचंद, जयकिरण, जयकरण एंड श्रीतम। चलिए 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 चलिए। तो दोस्तों सबसे पहले तो आइए आपको मैं हट जाता हूँ एंड नहीं, ऐसे ही देखिए, ठीक है। तो जो पहला कन्वेंशन आप देख रहे हैं इस वक्त वो है रामसार कन्वेंशन। तो देखिए, तो ये बात है 1971 की, 1971। तो रामसार कन्वेंशन किसके लिए है आपको तो मालूम ही है, वेटलैंड कंजर्वेशन के लिए है। तो इसी को बुलाया जाता था वाटर फाउल कन्वेंशन भी। फाउल यानी मुर्गा, तो पानी में रहने वाला मुर्गा यानी पानी वाली पानी में रहने वाले पंछी, तो उन सभी को कहते हैं वाटर फाउल। तो इसीलिए उनकी सुरक्षा भी किसमें होगी, अगर वेटलैंड की सुरक्षा है तो वाटर फाउल की सुरक्षा है, तो इसलिए वाटर फाउल कन्वेंशन के नाम से भी जाना जाता था। इसमें 42 रामसार साइट्स हैं इंडिया में टोटल। बाकी रामसार कन्वेंशन मैंने आपको ऑलरेडी बहुत ज़्यादा डेप्थ में स्टार्टिंग में ही पढ़ाया है, है ना। रामसार कन्वेंशन कवर्ड है। तो ये कब आया? 1971 में आया है। किस पे प्रिंसिपल पर बेस्ड है? वाइस यूज, वाइस यूज जो कि लेटर ऑन क्या बन जाती है, जो कि लेटर ऑन बन जाती है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, जिस नाम से हम उसको जानते हैं। लेकिन रामसार कन्वेंशन की फिलोसफी किस पर बेस्ड है? वाइस यूज फिलोसफी पर। चलिए नेक्स्ट है दोस्तों 1972। दोस्तों 1972 ना एक वाटरशेड ईयर है, इसको स्टॉकहोम डिक्लेरेशन तो पास हुई है। वाटरशेड ईयर इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि ग्लोबल लेवल पे Environment को लेके जो चेतना तब जाके जागी है, पहली बार Environment को लेके चर्चा देश दुनिया के लेवल पर हुई। तो इस लेवल पे जब चर्चा हुई तो ग्लोबल लेवल पे बात हुई कि Environment और डेवलपमेंट को कैसे बैलेंस करें, कैसे पॉल्यूशन को कंट्रोल किया जाए। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहली बार एनवायरमेंटल चेतना लोगों में जागी तो एनवायरमेंटलिज्म स्टार्ट हुआ है स्टॉकहोम डिक्लेरेशन के बाद से। इंडिया एंड स्वीडन, ये दो कंट्री देखें तो इनके प्राइम, इनके नेशनल जो लीडर्स हैं, प्राइम मिनिस्टर, वो रिप्रेजेंट किए थे। बाकी देश ने तो इसको इतना इंपॉर्टेंट नहीं समझा था कि प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट उनके हेड ऑफ द स्टेट आके इस पर चर्चा भी करें। लेकिन इंदिरा गांधी जी उस वक्त जाती है, उस वक्त जाती हैं वो, और वो काफ़ी Environment को लेके, क्योंकि इंदिरा गांधी जी के यहाँ उनका खुद का लोकल ऑब्जेक्टिव क्या था, गरीबी हटाओ, है ना, वो वही चल रहे थे, चर्चा उसी पर करवाती थी वो। तो कहीं वहाँ भी जाके चलो क्यों ना अपना पॉलिटिकल पॉइंट प्रोजेक्ट किया जाए, तो वहाँ पे भी उन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट लाइन बोली, poverty is the biggest polluter, सबसे ज़्यादा पॉल्यूशन गरीबी करती है। कैसे करेगी? तो अगर जो गरीब है वो क्या गैस स्टोव जलाता है? नहीं, वो क्या करता है, लकड़ी जलाता है। वो क्या करता है, गोबर जलाता है। तो इस प्रकार से वो क्या कर रहा है, बहुत ज़्यादा पोल्यूशन कर रहा है, है ना। तो वैसे आप हर जगह देखेंगे, क्या गरीब देश या गरीब गरीब देश में क्या सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स लग सकते हैं? नहीं, तो नदियों में कैसा पानी जाएगा? जो पोल्यूटेड है वही पानी जाएगा। इंडस्ट्रीज हैं तो वो क्या एफ्लुएंट डिस्चार्ज करने के पहले ट्रीट करते हैं? नहीं, वो ऐसे ही गिराते हैं। तो poverty is the biggest polluter. ऐसे का भी टॉपिक हो सकता है, पर ऐसे में आएगा तो क्या करेंगे? पॉवर्टी को सिर्फ और सिर्फ Environment तक, पोल्यूशन को सिर्फ Environment तक नहीं रखेंगे और पॉवर्टी को सिर्फ पैसों वाली पॉवर्टी तक नहीं रखेंगे, आप इसको आप ब्रॉडन करेंगे, है ना। इंटेलेक्चुअल पॉवर्टी, इंटेलेक्चुअल पोल्यूशन, हर चीज से इसको जोड़ना शुरू कर सकते हैं आप। चलिए, तो यहां पर देखिए तो स्टॉकहोम डिक्लेरेशन में क्या है, तो चार बातों पर मेन चर्चा होती है कि आने वाले दिनों में हम एनवायरमेंटल इश्यूज क्या उभर के आने वाले हैं, कैसे रिसोर्स मैनेजमेंट करने वाले हैं, इतनी तेज पॉपुलेशन ज़्यादा होने वाली है, बढ़ने वाली है, कैसे उनको खाना खिलाएंगे, कैसे रिसोर्सेज सब तक पहुंचे, कैसे पोल्यूशन को रोका जाए, कैसे Environment और डेवलपमेंट दोनों को बैलेंस किया जाए। तो ये हुआ है स्टॉकहोम डिक्लेरेशन। तो एक्चुअल में नाम क्या था जो समिट हुई थी, that was UN conference on the human environment 1972 summit हुई है इसी पे, UN conference on human environment. And इसी का निष्कर्ष था, इसी का निष्कर्ष था, यहां से जन्म होता है यूएनईपी का, यूएन Environment प्रोग्राम। ये समझ आ गया यूएनईपी कहां से आती है? ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। तो ये कहानी हुई 72 तक। अब क्या हो रहा है, 1973 आने वाली है। इसका PDF कहाँ मिलेगा प्लीज कमेंट में बता दीजिए, आपको Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा, Telegram Channel मिल जाएगी, वहां से देख लीजिएगा। चलिए अगला साल होता है, तो देखिए देखिए 72 की बात हो रही तो एक बड़ी इंपॉर्टेंट आपको मैं कोरिलेट करवा दूं एक चीज। तो देखिए क्या है, इंदिरा गांधी जी ग्लोबल लेवल पर जाती हैं, एनवायरमेंटलिज्म एनवायरमेंटलिज्म का पार्ट पढ़ाना चाहती हैं, कहती डेवलप्ड वर्ल्ड तुम भी Environment का सोचो एंड गरीब देश पे बर्डन मत डालो Environment का। इनडायरेक्टली बोल देती हैं कि गरीबी हम कम करेंगे तो ही तो पोल्यूशन से भी लड़ पाएंगे, मुद्दा यही होता है उसका उनका। एंड साउथ साउथ कोऑपरेशन वहां से प्रमोट करती हैं, साउथ यानी global south, economic south, geopolitical south यानी डेवलपिंग वर्ल्ड। अच्छा, अब मैं आपसे पूछूं वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट कब की है, तो कौन से साल की है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट? 1972। क्यों? तो दुनिया में जाके 1972 में क्या होता है, वो जाके बोलती है Environment Environment, और जून वून में होता है स्टॉकहोम डिक्लेरेशन, और सितंबर तक वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट भी पास हो जाती है। तो दिखाती है वी वॉक द टॉक, हम जो कहते हैं वो करते हैं। Environment मिनिस्ट्री बननी शुरू हो जाती है। इससे पहले क्या होती है, environment ministry of science and technology के अंदर एक डिपार्टमेंट होता है, अब इसको एक सेपरेट मिनिस्ट्री स्टेटस मिलने लग जाता है। ठीक है, हाँ चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब 1973 आता है, तो 1973 एक साल बीतती है, अगले साल वॉशिंगटन कन्वेंशन साइन होती है। 1973 is CITES, convention on the international trade in endangered species of wild flora and fauna. तो इसको साइट्स कहते हैं। यानी क्या कह रहा है, जो इंडेंजर्ड स्पीशीज हैं, फिर वो चाहे प्लांट के हों, फिर वो चाहे एनिमल के हों, उनका क्या होना चाहिए, उनका इलीगल ट्रेड, स्मगलिंग ना हो, ना हो। और अगर इंटरनेशनल ट्रेड है उसको प्रिवेंट किया जाए, स्पेशली जब वो स्पीशीज कैसी हैं, इंडेंजर्ड स्पीशीज हैं, या उनसे निकला हुआ कोई भी प्रोडक्ट है, यानी टाइगर का ट्रेड भी ना हो और टाइगर के दांत, टाइगर की खाल, किसी का भी ट्रेड ना हो। तो ये इसको क्या नाम से जाना जाता है, वॉशिंगटन कन्वेंशन। एंड ये क्या है, लीगली बाइंडिंग है। वॉशिंगटन कन्वेंशन के नाम से जाना जाता है and it is legally binding. तो ये याद रखिएगा, साइट्स, साइट्स। नेक्स्ट देखिए, convention on the conservation of migratory species of wild animals, जिसको किस नाम से जाना जाता है, CMS, convention on migratory species. तो सीएमएस 1979 में होती है एंड नाम से ही पता चलता है किस पर होगी कि भाई जो माइग्रेटरी एनिमल्स होते हैं उनको अगर प्रोटेक्ट करना है तो कोई एक देश अकेले तो नहीं प्रोटेक्ट कर सकती। अब अगर मुझे, अब अगर मुझे कोई माइग्रेटरी बर्ड है, साइबेरियन क्रेन है, उसे प्रोटेक्ट करना है तो इंडिया अकेले लाख चाहे प्रोटेक्ट नहीं कर सकता। वो साइबेरिया में जहां से रहती है वहां से समर में इंडिया की जो नेस्टिंग साइट है जहां आती है, बीच में जो माइग्रेशन कॉरिडोर है, इन सबको प्रोटेक्ट करोगे तब जाके वो क्रेन प्रोटेक्ट होगी। यानी क्या चाहिए इसको प्रोटेक्ट करने के लिए, global cooperation. Olive ridley sea turtle India में आते हैं, अंडा देते हैं और फिर गहिर माथा में अंडा देते हैं और फिर दुनिया भर घूमते रहते हैं ट्रॉपिकल वाटर्स में। तो अब इंडिया लाख चाहे अकेले उसको नहीं बचा सकती है। तो माइग्रेटरी स्पीशीज को बचाने के लिए क्या चाहिए, ग्लोबल कोऑपरेशन, ग्लोबल कोऑपरेशन। तो ग्लोबल कोऑपरेशन प्रमोट करने के लिए convention on the conservation of migratory species sign किया जाता है एंड 1979 में ये होती है। इसी को बॉन कन्वेंशन के नाम से भी जाना जाता है। और सीएमएस किसके लीडरशिप में साइन होती है, ये न्यूली मेड यूएनईपी। तो यूएनईपी के ही लीडरशिप में साइन होती है सीएमएस। रिसेंटली कॉप 13 2020 कहाँ होता है, गांधीनगर में होता है, गांधीनगर में, अपने गुजरात में। तो यहीं पर होता है गांधीनगर में। गांधीनगर हाईवे अगर आप देखते तो रंग बिरंगे जानवरों की तस्वीर लगा दी गई थी, तो अलग अलग जानवर के तस्वीर थे उसमें। तो याद रखिएगा इसको बॉन कन्वेंशन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है।
Okay, do we have to remember appendix of CITES? नहीं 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 नहीं, पूछा नहीं गया है, ना ही उम्मीद है कि वैसे सवाल पूछे जाएंगे, पूछे जाएंगे। चलिए अब देखिए, स्टॉकहोम डिक्लेरेशन का साल क्या था? 1972। अब उसके 10 साल हो जाते हैं, 10 साल होंगे तो क्या होगा? सेलिब्रेशन होगी। तो बस साइन होती है नाइरोबी डिक्लेरेशन। नाइरोबी डिक्लेरेशन जिसको 1982 में होती है, खास इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतना जानिए 10th anniversary of Stockholm celebrate की जाती है। पर्पस क्या होता है? Environment और डेवलपमेंट के बीच में जो बैलेंस लानी थी, स्टॉकहोम डिक्लेरेशन में जो बात कही थी वही बात वापस रखी जाती है। तो याद रखिएगा, मैंने बस समझाने के लिए लिख दिया है सस्टेनेबल डेवलपमेंट। उस टाइम तक सस्टेनेबल डेवलपमेंट जैसा कंसेप्ट था, टर्म नहीं था सस्टेनेबल डेवलपमेंट। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट टर्म बाद में आया है। तो बस कंसेप्ट जो इसमें बात हुई थी that was sustainable development. चलिए 85 वियना कन्वेंशन किस लिए है, जल्दी से बताइए। हम्म बिल्कुल अभी आ रहे हैं कन्वेंशन प्रोटोकॉल प्रांजय, आपको ऑलरेडी समझाया था जब वियना कन्वेंशन मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल समझाया था। तो देखिए होता क्या है, होता क्या है, कहानी सुनिए, कहानी सुनिए। ओजोन लेयर, बहुत बढ़िया। तो देखिए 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 होता यूं है, 1985 में दुनिया चर्चा करती है, आके बैठते हैं और कहते हैं भैया देखो ओजोन लेयर, ओजोन होल होना शुरू हो गया है, अल्ट्रावायलेट सी रेडिएशन जो अब तक पृथ्वी पे नहीं पहुंच रही है अब वो पहुंचने लगी है। तो क्या होगा, सब के सब मर जाओगे, कुछ नहीं बचेगा, कुछ करो। तो क्या होती है, चर्चा होती है। तो वियना कन्वेंशन, कन्वेंशन यानी बस बैठक। तो इस केस में आप देखोगे कन्वेंशन यानी बस बैठक लगती है और चर्चा हो जाती है कि भैया कुछ करो, है ना। तो 1985 में ओजोन लेयर पर की प्रोटेक्शन के लिए एक चर्चा होती है और उस चर्चा के आधार पे कहते हैं अगली बार मिलेंगे तो कुछ कॉन्क्रीट करेंगे, कुछ रूल्स बनाएंगे। तो प्रोटोकॉल का मतलब क्या होता है? Rules which have to be followed, strict rules, है ना, उसूल। प्रोटोकॉल है तुम्हारे उसूल, तुम्हारे आदर्श वाला उसूल। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल 1987 में आती है, जिसमें क्या होता है, प्रॉपर रूल्स बन जाते हैं। वियना कन्वेंशन की चर्चा के आधार पे ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस को आने वाले दिनों में खत्म करने के लिए या फिर कम करने के लिए एक रूल्स बनाए जाते हैं जिसको कहते हैं मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। तो क्या किया जाएगा, सबसे पहले तो कौन-कौन से ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस हैं उनको आइडेंटिफाई करो और आइडेंटिफाई करके उनकी टाइमलाइन बना दो कि उनको कैसे फेज आउट करना है। यही होगा ना, और तो कुछ होगा नहीं, यही होगा। तो यही किया गया मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में। क्या होता है, 1987 में ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस को आइडेंटिफाई किया जाता है और उसके सबके टारगेट रख दिए जाते हैं कि इन ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस को फलाना तारीख तक फेज आउट कर देना है। तो ये एक यूनिवर्सल ट्रीटी है जिसमें सारे यूएन कंट्रीज इसको रेटिफाई करते हैं और उसके बाद क्या होता है, लीगली बाइंडिंग होती है कि कंट्रीज बाउंड टू डिलीवर। कह दिया है 2030 तक ये फलाना हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन फेज आउट करना है इस देश को, तो करना है, तो लीगली बाइंडिंग होता है। एंड ये टारगेट किसको करती है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल? बस ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस। इस वक्त तक क्लाइमेट चेंज ऐसी समस्या उभर के नहीं आई है, पृथ्वी गर्म हो रही है, इस वक्त तक ये कहानी लोगों को नहीं पता चली है। तो फोकस किस पर होता है? ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंसेस पर। कई वर्ष बाद आप देखोगे तो इसको अमेंड किया जाता है। अरे कई वर्ष बाद इसको अमेंड किया जाता है, किसमें? किगाली अमेंडमेंट, याद है कि भूल गए? 2016 में, 2016 में किगाली अमेंडमेंट किया, किया जाता है। एंड आप अगर देखें, आप अगर देखें तो यहां पे, यहां पे ये अमेंडमेंट किसको होता है? अमेंडमेंट है यानी किसी को चेंज किया गया है, तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को ही अमेंड किया जाता है। क्लियर है? मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल को अमेंड किया जाता है और उसके साथ आता है किगाली अमेंडमेंट। तो किगाली अमेंडमेंट क्यों होती है? क्योंकि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में फाइनल ओजोन, जो फाइनल मटेरियल, फाइनल गैस जो यूज करना था वो क्या था? हाइड्रोफ्लोरोकार्बन। हाइड्रोफ्लोरो, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन आप अगर देखें तो जीरो ओजोन डिप्लीटिंग पोटेंशियल है इसकी, यानी जरा भी ओजोन डिप्लीशन नहीं करता, लेकिन very high green house gas emission है। तो ग्रीन हाउस गैस बहुत एमिट करता है। तो दुनिया ने क्या बोला? बोला भैया ओजोन की समस्या तो निदान पा लिए, लेकिन सोल्यूशन तुम्हारा जो है वो पृथ्वी को गर्म करके रख देगा। और कहा गया कि अगर ग्रीन, अगर एचएफसी को, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को फेज आउट नहीं किया तो 2050 तक ये लगभग 0.5 डिग्री सेल्सियस से पृथ्वी की टेम्परेचर बढ़ाने के लिए जिम्मेदार होंगे। तो आपका जो सोल्यूशन है ठीक है, ओजोन के लिए सही है, लेकिन दूसरी समस्या ये पैदा कर रहा है, तो राइट गैस आपने नहीं चुना है। तो एंड गैस आपका क्या होना चाहिए था? हाइड्रोफ्लोरोकार्बन नहीं होना चाहिए था। Instead of that it should have been hydrofluoroolefin.
तो अब कौन से गैस पर फोकस किया गया है? एच एफ ओ, हाइड्रोफ्लोरो ओलेफिन्स। तो क्या कहते हैं भैया, जाओ एच एफ सी पे नहीं एच एफ ओ पे स्विच कर जाओ। तो इस वजह से क्या होगी, ओजोन डिप्लीशन भी नहीं होगी और ग्रीन हाउस गैस एमिशन भी नहीं होगी, क्योंकि इसकी ग्रीन हाउस गैस की जो क्षमता है हाइड्रोफ्लोरो ओलेफिन की बहुत कम है। बस इतना जानिएगा, हाइड्रोफ्लोरो ओलेफिन कम ग्रीन हाउस गैस एमिशन करता है क्योंकि इसमें कार्बन का डबल बॉन्ड है। बस इतना जानिएगा, बाकी केमिस्ट्री में मत जाइएगा कि भैया कैसे डबल बॉन्ड से वो कम ग्रीन हाउस गैस एमिशन कर रहा है, पर इतना जरूर जानिएगा कार्बन का डबल बॉन्ड है जिस वजह से ऐसा है। ठीक है, तो यहां तक कहानी क्लियर है। अभी कितने लेक्चर आएंगे यार, आप लोग रोज पूछते हो ऐसे। दो दिन, दो दिन अभी और आएंगे, Monday Tuesday, Monday Tuesday maximum, Tuesday Wednesday, उसके बाद नहीं लूंगा मैं, और तीन लेक्चर मैक्सिमम, ठीक है। तो उसके बाद करंट पे स्विच करेंगे। चलिए चलिए चलिए, तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, उसी को 2016 में क्या आता है, किगाली अमेंडमेंट, तो बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, वो भी आप समझ गए। चलिए 1987 में और एक चीज होती है, ब्रंटलैंड रिपोर्ट आता है। ब्रंटलैंड रिपोर्ट अगर आप देखें तो इसी को किस नाम से भी जाना जाता है, आवर कॉमन फ्यूचर, है ना। आवर कॉमन फ्यूचर कब आता है, 1987 में आता है। पर्पस क्या होता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट। तो यहां से जो आज हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट की कंसेप्ट लेके बैठे हैं, आपसे पूछूं मैं क्या है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, तुरंत आप एनसीईआरटी की रटी हुई लाइन बोल दोगे, है ना। That kind of development in which the needs of today's generation along with that of the future generation are ensured, ऐसा ही कुछ है ना, है ना। आज की नीड्स, फ्यूचर के नीड्स सभी को फुलफिल कर दो, दैट इज सस्टेनेबल डेवलपमेंट। और फिर तुम तीन एक वेन डायग्राम बना दोगे जिसमें एक तरफ आप ऐसे Environment बनाओगे, एक तरफ सोसाइटी बनाओगे, एक तरफ इकोनॉमी बनाओगे, और कहोगे ये जो बीच वाला है यही है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, यही कहोगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट। तो ये सब जो ज्ञान आज हम एनसीईआरटी में पढ़ के रट लिए हैं, कहाँ से आया है? ये ब्रंटलैंड रिपोर्ट से आया है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट की कंसेप्ट आप अगर देखें तो ये यहीं से निकल के आई है, यहीं से निकल के आई है आवर कॉमन फ्यूचर। ये रिपोर्ट था ब्रंटलैंड रिपोर्ट, जिसने ये कंसेप्ट दे दिया है। चलिए, तो ये कहानी कब कब की, कब तक की हो गई हमारी? 1987 तक की कहानी हो चुकी है। अब चलिए 1989 पे। तो 1989 पे आता है बासल कन्वेंशन। तो बासल नॉर्म्स सुने हैं? बासल नॉर्म्स तो बासेल नॉर्म्स दो हैं, एक इकोनॉमी वाला भी है, बैंकिंग प्रिंसिपल्स वाला, कि बैंक्स को इंश्योर करने के लिए कि वो स्टेबल रहें, वो कितना बैंक्स को कितना एसेट कैसा रखना है, तो दैट इज बासेल नॉर्म। दूसरा वाला टीयर वन कैपिटल इतना हो, टीयर टू कैपिटल इतना हो, टीयर थ्री ऐसा हो, तो वो अलग कहानी है, उससे कंफ्यूज मत होइएगा। वो इकोनॉमी वाला बासेल बासेल नॉर्म्स है बैंकिंग के लिए। एक बासेल कन्वेंशन है 1989 का। 1989 का जो बासेल कन्वेंशन है ये फोकस करता है कि जो हैजार्डस वेस्ट हैं उनकी ट्रांस बाउंड्री मूवमेंट ना हो। तो अक्सर होता क्या है ना, जो अमीर देश होते हैं, डेवलप्ड कंट्रीज होते हैं, वो क्या करते हैं, अपना कचरा गरीबों के यहाँ डंप कर देते हैं। क्यों? गरीब क्या बोलता है, तुम्हारे लिए कचरा है लेकिन मैं रिसाइकल करके इससे पैसे कमा लूंगा। यही होता है ना, आपने देखा होगा। तो काफी हैजार्डस वेस्ट होता है, वो भी क्या किया जाता है, कुछ इंडस्ट्रीज हैं हैजार्डस, उसका हैजार्डस केमिकल्स निकल रहे हैं या फिर प्लास्टिक निकल रहा है, है ना। कोई इंडस्ट्री है बहुत ज़्यादा प्लास्टिक जनरेट कर रही है, यूएस में काफ़ी प्लास्टिक जनरेट हो रहा है। यूएस में क्या है, प्लास्टिक को रिसाइकल करने को प्रिंसिपल, यूएस यूएस में प्लास्टिक को अगर रिसाइकल करना है तो जो सिस्टम है वो बड़ा ही खर्चीला है, क्योंकि वहाँ पे Environment का ध्यान रखना है। तो वहाँ की कंपनीज क्या करते हैं, दुनिया भर जाते हैं, जाके अपने प्लास्टिक को शिप में डंप करवा के आ जाते हैं, कहते हैं ये लो तुम्हें दिया, तुम इससे कुछ पैसे बना लो, और बदले में थोड़ा सा पैसा ले लिया, शिपिंग चार्ज जो हुआ उतना ले लिया, बाकी सामान फ्री में आया। चाइना जैसे देश क्या करेंगे, उनके इलेक्ट्रॉनिक्स, उनके प्लास्टिक्स सबको रिसाइकल करेंगे। तो ऐसे वेस्ट जो हैं, जो हैजार्डस हैं, उनका ट्रांस बाउंड्री मूवमेंट को रेगुलेट करने का काम बासेल कन्वेंशन करती है। तो बासेल कन्वेंशन क्या बोलती है कि भाई जो हैजार्डस वेस्ट हैं वो developed country to less developed countries उनकी मूवमेंट रेगुलेट की जाए, है ना। Developed country less developed countries पर अत्याचार ना करें, अपना कचरा खुद मैनेज करें। रिसेंटली इसमें अमेंडमेंट आया है और प्लास्टिक भी ऐड हो गई है 2019 में, तो प्लास्टिक भी अब ऐड हो गई है। यूएस को बड़ा यूएस को बड़ी तकलीफ थी, वो प्लास्टिक को ऐड नहीं करना चाहती थी, है ना, वो प्लास्टिक को नहीं ऐड करना चाहती थी, बड़े मुश्किल मुश्किल से अब ऐड हुआ है। लेकिन याद रखिएगा, बासेल कन्वेंशन अभी भी न्यूक्लियर वेस्ट को कवर नहीं करती है। तो फ्रांस जैसे कंट्री क्या करते हैं, आज भी ढेर सारा न्यूक्लियर वेस्ट, उनके पास बहुत सारे न्यूक्लियर प्लांट्स हैं, तो उन न्यूक्लियर प्लांट्स से वो ढेर सारा जो न्यूक्लियर वेस्ट है ना, एंड में फिजन के बाद जो वेस्ट निकलता है, रेडियो एक्टिव मटेरियल मिलती है, वो अफ्रीकन कंट्रीज में जाते हैं और जाके डंप करवा देते हैं। तो ये क्या है, ये क्या है? बासेल कन्वेंशन। चलिए अब जब वेस्ट मैनेजमेंट की बात कर रहे हैं तो ये टाइमलाइन को हम थोड़े देर के लिए जंप करेंगे, थोड़े देर के लिए जंप करेंगे और वेस्ट मैनेजमेंट को लेके है ना और कुछ कन्वेंशन देख लेंगे इसी के जो भाई बंधु हैं। चलिए अगला है रॉटरडैम कन्वेंशन। रॉटरडैम कन्वेंशन 1980, 1998 में आई है। तो 1998 की ये रॉटरडैम कन्वेंशन है। इसकी अगर हम बात करें तो आप लोगों को दिख रहा है कि कटा हुआ दिख रहा है, थोड़ा सा, थोड़ा सा कट रहा है, एक मिनट दीजिए मुझे, अब ठीक है। चलिए तो रॉटरडैम कन्वेंशन अगर आप देखें तो ये डील करती है प्रायर इन्फॉर्म्ड कंसेंट प्रोसीजर पे। मतलब कि, मतलब कि ये कहती है कुछ केमिकल्स एंड पेस्टिसाइड्स, क्या है ये? हार्मफुल केमिकल्स हैं। तो जब भी केमिकल एंड पेस्टिसाइड की मूवमेंट हो रही है एक देश से दूसरे देश में, तो प्रॉपर लेबलिंग प्रोसीजर का फॉलो होना चाहिए। आपने देखा है कोई केमिक कोई केमिकल रहता है, कोई बॉटल है केमिकल की, तो उसमें लिखा रहता है कुछ उसके ऊपर कि ये केमिकल इस प्रकार की इतनी हैजार्डस है, ये काला हिट है, इसमें इतना ज़्यादा इसका पॉइजन लेवल है, उसको कैसे सेफ हैंडल करनी है, आंख में लग जाए तो धोना होगा, है ना, और वो सारी कहानी लिखी रहती है। तो वैसा ही कुछ सेफ हैंडलिंग आपको बतानी होगी। तो रॉटरडैम कन्वेंशन कहती है कि जो भी इन पेस्टिसाइड्स को, केमिकल्स को एक्सपोर्ट कर रहे हैं, वो प्रॉपरली उसे लेबल करें, लेबल करें कि ये केमिकल कितनी हैजार्डस है, काला लाल पीला टाइप का लेबल करें, नंबर वन। नंबर टू, बताएं कि क्या सेफ हैंडलिंग का तरीका है, क्या डायरेक्शंस उनको दें कि इन केमिकल्स को सेफली कैसे हैंडल करनी है। और परचेजर को, अगर मैं खरीद रहा हूं, मान लीजिए चाइना से कोई हार्मफुल केमिकल, कोई पेस्टिसाइड, तो मुझे बताए चाइना कि भाई इस केमिकल पे उन्होंने कोई रिस्ट्रिक्शन लगाया है अपने देश में, कोई बैन लगाया है किसी स्टेट ने, कहीं पे कोई रिस्ट्रिक्शन या बैन है तो मुझे बताए, आपकी ये दायित्व है मुझे बेचने के पहले, क्योंकि मैं क्या हूं मुझे मालूम नहीं है, आप मुझे बताओगे तो मैं एक ढंग का प्रॉपर डिसीजन तभी ले पाऊंगा, अदरवाइज मैं कैसे प्रॉपर डिसीजन लूंगा, मैं तो अंधेरे में रह गया अगर आपने मुझे नहीं बताया। तो आप मुझे सब बता दो, उसके बाद भी मैं डिसीजन ले रहा हूं तो बात मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है फिर। तो याद रखिएगा, इसी को कहते हैं प्रायर इन्फॉर्म्ड कंसेंट।
कि भाई पहले ही बता दिया, इन्फॉर्म कर दिया, आपसे कंसेंट ले ली है, साइन करवा लिया कि ये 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 समस्याएं इसमें देखने मिली है, इसके बावजूद खरीदना है तो बोलो, that is prior informed consent. ठीक है <clears throat> सर, ये पीसीएस से रिलेटेड टॉपिक है। हाँ, पीसीएस में भी काम आएगा, प्रोटोकॉल्स तो यही रहेंगे ना, यूपीएससी हो, पीसीएस हो, कहीं भी हो, हर जगह यही काम आएगा। चलिए नेक्स्ट, कार्टाजेना प्रोटोकॉल। कार्टाजेना प्रोटोकॉल आप अगर देखें तो ये 2000 की है। पर्पस क्या है? बायोसेफ्टी। बायोसेफ्टी तो देखिए इसका पर्पस क्या होता है कि भाई जब बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को हम लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म से बचा सकें। क्या मतलब है लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स? मतलब कोई बताएगा क्या होगा लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म? किसको बोलेंगे LMO, living modified organism? Living modified organism यानी वो जीव जिसका जेनेटिक कंटेंट जो है वो हमने मॉडिफाई कर दिया है, जीन लेवल पे कुछ मॉडिफिकेशंस जिसके आ चुके हैं, यानी क्या है, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म है, यानी क्या है वो जीएमओ है। तो जीएमओ को कैसे मैनेज करना है उसके लिए क्या है, कार्टाजेना प्रोटोकॉल है। तो पर्पस क्या है कि भाई अगर मैं मान लीजिए जीएम मस्टर्ड है ना, जीएम मस्टर्ड छोड़ दीजिए, मान लीजिए मैं जीएम भुट्टा, जीएम मकई, GM corn, GM maize US से मंगवाता हूं, यूएस में बहुत चलता है जीएम मेज। तो अब हो सकता है वो जेनेटिकली मॉडिफाइड मेज में जो जेनेटिक मॉडिफिकेशंस हुई हैं वो जीन ट्रांसफर हो सकती है, हॉरिजॉन्टल भी वर्टिकल भी। मतलब कि हो सकता है वो जो जीन है वो जीन बाकी के मकई में भी ट्रांसफर हो जाए जो इंडिया में देसी हो, और अपना देसी मकई खत्म हो जाए। हो सकता है वो जीन ट्रांसफर किसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म में हो जाए और फिर वैसे ही वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म से किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म में हो जाए, तो जीन ट्रांसफर हो सकती है। तो इस प्रकार से क्या-क्या दिक्कत हो सकती है नहीं मालूम है। तो इसीलिए कैसे उसको सेफली मैनेज किया जाए, यदि, यदि आप किसी देश से जीएमओ मंगवा रहे हैं तो उसकी दायित्व है जो कंट्री एक्सपोर्ट कर रहा है कि वो आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन दे कि क्या-क्या इस जीन मॉडिफिकेशन में किया गया है एंड क्या-क्या प्रॉब्लम्स आज तक देखे गए हैं। तो इसके लिए बायोसेफ्टी क्लियरिंग हाउस की इस्टेब्लिशमेंट हो जहां से मुझे ये सारे इंफॉर्मेशन मिले और उसके यदि कोई भी एक्सपीरियंस रहे हैं इस लिविंग मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स के, अच्छे या एडवर्स, दोनों मुझे बताए। तो ये क्या है, अगेन एक तरीके से प्रायर इन्फॉर्म्ड कंसेंट ही है।
जैसे पीछे था प्रायर इन्फॉर्म्ड कंसेंट, अगेन वही चीज है, बस इस बार किसके लिए है? जीएमओज को इंपोर्ट करने के पहले है। तो समझ आया ये कार्टाजेना प्रोटोकॉल? समझ आया? समझ आया कार्टाजेना प्रोटोकॉल? मान के चलूं। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं फिर। नेक्स्ट है दोस्तों स्टॉकहोम कन्वेंशन 2001 की। स्टॉकहोम कन्वेंशन 2001, तो यहां पर बात की जा रही है परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट। याद है क्या थे परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट? ये वो पॉल्यूटेंट हैं जो कि एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन से ना खराब हो, ना टूटे, रेजिस्टेंट हैं, एनवायरमेंटली डिग्रेड नहीं होते, chemical, biological, photolytic, sunlight, UV कुछ भी मारो Environment में टिके रहते हैं, कुछ नहीं होता। लंबे टाइम तक Environment में जो अपना अस्तित्व बना सके उनको क्या कहते हैं? परसिस्टेंट, ढीठ। परसिस्टेंट का मतलब ढीठ ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट हैं। तो अगर आप देखें तो ये भी क्या है? यूएन ट्रीटी है एंड यूएस ने इसको साइन नहीं किया है, यूएस ने साइन नहीं किया है। तो ये कहती है कि आने वाले दिनों में एक लिस्ट बना के रखी है, ये ये परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स हैं। तो ये लिस्ट है, इन परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स को आने वाले दिनों में या तो एलिमिनेट कर देना है यानी बंद कर देना है, या फिर रिस्ट्रिक्ट कर देना है यूज, यानी कि लिमिटेड इंडस्ट्रीज के द्वारा ही इसका इस्तेमाल हो, कोई भी मुंह उठा के इस्तेमाल ना कर ले। तो ये कौन कहती है? स्टॉकहोम कन्वेंशन कहती है। तो स्टॉकहोम कन्वेंशन में यदि आप देखें तो किया क्या गया है कि <clears throat> एक intergovernmental forum on chemical safety एक ऑर्गेनाइजेशन है, IFCS, intergovernmental forum on chemical safety. इसने क्या किया है? इसने international programme for chemical safety start की है, जिसके तहत एक लिस्ट ऑफ केमिकल्स बनाया था जिसको बोलते हैं डर्टी डजन। ये क्या है? ये वो डर्टी केमिकल्स हैं जो कि परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स हैं। तो डर्टी डजन नाम था, कभी बारह थे, अब ये लिस्ट में शानदार एक्सपेंशन हो चुकी है, तो बहुत सारे केमिकल्स हैं। तो इसी की कहानी जान लीजिए। एक एंडोसल्फन पेस्टिसाइड है, एंडोसल्फन, ये कसरगौड़ केरला की फोटो है, ये बच्चा आप देख सकते हैं बेबी, तो ये कसरगौड़ केरला की है। तो एंडोसल्फन के यूजेज से प्लांटेशंस में इस्तेमाल किया जाता है केरला में, जो प्लांटेशंस हैं स्पाइसेस, रबर, इन सब में एंडोसल्फन का बहुत इस्तेमाल होता है। तो वहां पर एंडोसल्फन के इस्तेमाल से ये बायो एक्यूमुलेट होता गया और बायो मैग्नीफाई होके जब इंसानों में गया, स्पेशली प्रेग्नेंट वुमेन में, तो उनसे जो बच्चे हुए उनके सर ऐसे बड़े हो गए हैं। तो ये एंडोसल्फन पेस्टिसाइड करती है।
तो इंडिया ने तो स्टॉकहोम कन्वेंशन ने कहा एंडोसल्फन को परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट में डालें और इसको एलिमिनेट कर दें यूजेज। इंडिया ने क्या बोला? बोला नहीं नहीं नहीं, 10 साल अभी हमें टाइम दीजिए, अभी हम एंडोसल्फन को नहीं हटाएंगे क्योंकि हमारे प्लांटेशंस भी इस पर आश्रित हैं और हमारे यहाँ बहुत सारे केमिकल फैक्ट्रीज हैं वो भी इसी पर निर्भर करते हैं। तो परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट के क्या प्रकार हो गए? Endosulfan, dioxin, DDT. I hope आप लोगों को याद आ गया हो। चलिए next, Hong Kong convention. Hong Kong Hong Kong convention अगर आप देखें तो अब तक इफेक्टिव नहीं हुआ है, लेकिन इंडिया ने इसको 28 नवंबर 2019 को एक्सीड कर लिया है। क्या पर्पस है, क्यों इंडिया का एक्सीड करना एक वाटरशेड इवेंट है इसमें? कारण क्या है? कारण बड़ा सिंपल है कि भाई जो भारत है वो दुनिया का सबसे बड़ा रिसाइकलर है शिप्स का। तो आप देखें गुजरात में अलंग है, अलंग एक बहुत बड़ा पोर्ट है, वो पोर्ट में एक ही काम होता है, जानते क्या है? जो भी end of the life ships आती हैं वो शिप्स वहां पर लगती हैं और शिप्स को रिसाइकल किया जाता है, काटा जाता है, लोहा निकाला जाता है स्क्रैप में, अंदर में बहुत सारा शिप में सोफ़ा वगैरह रहता है तो वो सब बेचा जाता है, बढ़िया बढ़िया सोफ़ा मिलता है। मैं आपको बता सकता हूँ आज से काफ़ी साल पहले, 20 साल पहले की बात कर रहा हूँ मैं, उस टाइम उस शिप से एक कंप्यूटर मिला था 500 रुपये में, मेरे घर पे था वो, तो 500 रुपये में वहाँ से कंप्यूटर मिला था। तो शिप का कंप्यूटर था, कबाड़ी के भाव बेचा जा रहा था, चलता नहीं था, बात अलग है <laughs> बात अलग है, चलता नहीं था उस टाइम, उसको रिपेयर कराने का अलग खर्चा था, तो खैर रिपेयर रिपेयर करवा के चालू किया था। लेकिन इस प्रकार से स्क्रैप्स क्या होते हैं, डील किए जाते हैं। इंडिया में अलंग पोर्ट है, सबसे बड़ा शिप रिसाइकलर है वो। तो अगर आप देखें तो बहुत ज़्यादा भयानक पॉल्यूटिंग इंडस्ट्री है। पुराने शिप्स आते हैं, इसको बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन फैलाते हैं। जो शिप रिसाइकलिंग इंडस्ट्री में लोग काम करते हैं वो दुनिया भर के भयानक गंदे गंदे केमिकल्स इस्तेमाल होते हैं, वो वेल्डिंग गैस से लेके जो शिप से निकल रही है सामग्री वो बहुत ज़्यादा पॉल्यूटिंग है। वाटर ओशन भी पॉल्यूट होता है, मरीन पॉल्यूशन भी हो रही है, और उससे जो एफ्लुएंट डिस्चार्ज हो रहा है उसको काटने के प्रोसेस में वो भी है। तो बहुत बड़ा पॉल्यूटिंग इंडस्ट्री है ये। तो इसीलिए इसको रेगुलेट करने के लिए इसको रेगुलेट करने के लिए आप अगर देखें तो हांगकांग कन्वेंशन बनाई गई है, अब तक इफेक्टिव नहीं हुई है। तो इस कन्वेंशन का उद्देश्य देखें तो क्या है कि भाई safe and environmentally sound recycling of ships हो सके, safe and environmentally sound recycling. तो ये सब शिप रिसाइकलिंग इंडस्ट्री में कैसे देश होते होंगे? गरीब देश। अमीर देश के यहाँ क्या होता है, एनवायरमेंटल स्टैंडर्ड्स बहुत हाई होते हैं, तो वो लोग ये सारा गंदा काम गरीबों के यहाँ करवाते हैं। तो इंडिया, बांग्लादेश, एक टाइम में चाइना थी, फिर वियतनाम, ये सारे इंडस्ट्रीज हैं यहाँ पे जहाँ पे काफ़ी ज़्यादा शिप रिसाइकलिंग इंडस्ट्री है। तो शिप रिसाइकलिंग के दौरान एस्बेस्टॉस, PCB, chlorofluorocarbons, lead, अलग अलग प्रकार की केमिकल्स निकलते हैं। तो इन सबसे कई प्रकार की बीमारियां हो सकती है, लंग कैंसर हो सकता है एंड मिसेथेलियोमा अलग नाम की बीमारी है, वो सब हो सकती है। तो ये कन्वेंशन ओवरलुक कौन करती है? आईएमओ करती है। आईएमओ, आईएमओ कौन है? इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, जो शिपिंग सेक्टर को ग्लोबली रेगुलेट करती है। तो इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन इसे रेगुलेट करती है। <laughs> बहुत सस्ता ले लिया, सोच सकते हैं 1998 में, उस टाइम की कहानी अलग था, कंप्यूटर मतलब किसी ने देखा नहीं था, वो ज़माना है वो, तो उस टाइम मिल गया था। चलिए, तो आज यहीं तक रोकते हैं, कल हम करेंगे, कल यानी मंडे को अब करेंगे हम 1992 ऑनवर्ड्स एक अलग ही, तो हम 21वीं सदी की समस्या में कूद पड़ेंगे 1992 से। तो नेक्स्ट जनरेशन प्रॉब्लम्स हैं, क्योंकि 1992 में Rio declaration, UN framework convention climate change, convention on biological diversity, UN convention to combat desertification, एक वाटरशेड ईयर है। तो इसको हम समझेंगे और उसके बाद कैसे Kyoto protocol, Paris agreement, REDD, REDD plus क्या है, तो ये सब हम जानेंगे, नगोया प्रोटोकॉल एंड ये सब जान के ख़त्म करेंगे Environment की कन्वेंशंस। ठीक है, तो आज यहीं पर रोकते हैं एंड चलिए, thank you so much, thank you so much, thank you so much. ठीक है, ठीक है, ठीक है। आप गुजरात अर्थक्वेक भी देखे होंगे, बिल्कुल देखा था, बिल्कुल देखा था, गुजरात अर्थक्वेक भी देखा था। आईएनएस अरिहंत को भी वहीं पर डिस्ट्रॉय किया जा रहा है, बिल्कुल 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 बिल्कुल। ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए, तो जब भी आए, जब भी आए KC10 कोड का इस्तेमाल करें, क्योंकि इससे सिर्फ 10% ऑफ नहीं मिलेगी, आपको बेस्ट मेंटरशिप मिलेगी, डायरेक्ट हैंड होल्डिंग मिलेगी। एंड अब तक अगर मुझे Unacademy में फॉलो नहीं किया या फिर मेरा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया तो कर लें, क्योंकि आने वाले दिनों में आपको वहीं पर नोटिफिकेशन आएंगे environment रिलेटेड करंट अफेयर्स के, जो क्लास होने वाली है। तो ये सारे आप देख सकते हैं, बेस्ट नोट्स मिलेंगे, गाइडेंस सारे सब्जेक्ट्स ऑफ जीएस ऐसे ज्योग्राफी ऑप्शनल पर मिलेगी, तो ये सब आपको वहीं पर मिलेगा। तो thank you so much for joining and have a great day, enjoy the Sunday as well. Thank you.